हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel unique car news में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tata harrier गाड़ी के फेसलिफ्ट के बारे में, जो इस फेस्टिव सीजन भारतीय बाजार में लॉन्च की जाएगी। इस वीडियो में हम आपको tata harrier गाड़ी के सारी डिटेल्स बताने वाले हैं। इस वीडियो में हम बात करें गाड़ी के facelift के बारे में, गाड़ी के प्राइस के बारे में और गाड़ी में क्या कुछ नए फीचर्स को ऐड ऑन किया गया और गाड़ी कब भारतीय बाजार में लॉन्च की जाएगी, वही गाड़ी का क्या प्राइस रखा गया है, सारी डिटेल्स इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही हमारे YouTube channel unique car news को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। tata मोटर्स भारतीय बाजार में लगातार अपने प्रोडक्ट लाइनअप को अपडेट कर रही है। कंपनी 14 सितंबर को नेक्सन और नेक्सन ईवी के facelift को लॉन्च किया था। वहीं इसके अलावा tata मोटर्स पंच ईवी और कर्व एसयूवी कूप को भारतीय बाजार में अगले महीने लॉन्च करने की तैयारी की है। वहीं इसके अलावा साथ ही कंपनी ने harrier और सफारी को भी नए मॉडल के साथ अपडेट करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। नई tata harrier facelift में कई बार टेस्टिंग के दौरान देखा जा चुका है और हाल ही में नई स्पाई तस्वीर भी कुछ सामने आई है। इसका डिटेल्स निकल कर दो हज़ार तेईस tata harrier में सिक्स स्पीड मैनुअल और six speed torque converter automatic transmission के साथ देखा जा सकता है। मौजूदा two point zero litre turbo petrol engine देखने को मिलेगा। साथ ही इसके अलावा इसमें एक नया one point five litre turbo petrol engine भी देखने को उम्मीद सकती है, जो 170 bhp की अधिकतम पावर और 280 एनएम का आउटपुट जनरेट कर सकता है। इसके मैनुअल और डीवीटी दोनों गियरबॉक्स विकल्प के साथ पेश किया जा सकता है। इस एसयूवी का मुकाबला जीएम हेक्टर से होगा, जिसमें एक डीजल और एक पेट्रोल इंजन का विकल्प मिलता है। वही दोस्तों, नई harrier facelift में नई स्पाई तस्वीरें में इसके नए टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम की एक बड़ा देखने को मिलता है। इस मॉडल में एक बड़ा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है, जो कि मौजूदा 10.25 इंच डिस्प्ले को काफ़ी बड़ा दिखाता है। यह screen Range Rover sporty SUV के समान 13.1 इंच का टच स्क्रीन यूनिट लगती है। tata ने हाल ही में harrier और सफारी में 10.25 इंच का टच स्क्रीन यूनिट शामिल किया है, जो कि नई नेक्सन एसयूवी में देखने को मिलेगी। harrier की सीधा मुकाबला एमजी हेक्टर से होता है। इसमें 14 इंच का बड़ा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है। tata का नया infotainment system wireless Android Auto और एप्पल कारप्ले कनेक्टेड के साथ नई सपोर्ट करता है। वही दोस्तों, बात करें नए tata harrier के मिलने वाले फीचर्स की, तो नए tata harrier में harrier ईवी कनेक्टेड से मिलते जुलते स्टाइलिंग डिटेल्स फीचर्स मिलने के संभावना है, जिसमें 2023 ऑटो एक्सपो में देखा गया था। इस एसयूवी में नई फ्रंट ग्रिल, नई हेडलाइट और टेडलाइट्स, नए बम्पर, नए ऑयल व्हील्स और सीक्वेंशियल इंडिकेटर्स मिलने की उम्मीद है। नई नेक्सन के समान नई harrier में बिल्कुल नया डैशबोर्ड लेआउट और एक बड़ा इंस्ट्रूमेंट कंसोल के साथ ही पूरी तरह अपडेटेड कैबिन मिलेगा। इसमें 10 इंच का बड़ा digital driver display, ventilated seat, panoramic sunroof, एक three sixty camera, six airbag, adaptive cruise control के साथ बेहतरीन फीचर्स, स्मार्ट एडीएस का तकनीक भी इस गाड़ी में मिलने की उम्मीद की जा रही है, जो कि पहले की अपेक्षा ये गाड़ी काफ़ी सेफ और सिक्योर हो जाएगी, जो कि नई tata harrier को एक शानदार गाड़ी बनाती है। दोस्तों बात करें इस गाड़ी के प्राइस की, तो इस गाड़ी का प्राइस 20 लाख रुपए स्टार्ट होती है, वह इसके हाईएस्ट प्राइस 35 लाख रुपए तक जाने की उम्मीद की जा रही है। ये गाड़ी भारतीय बाजार में इस फेस्टिव सीजन में लॉन्च की जाएगी, जो कि दीपावली के अवसर पर भारतीय बाजार में आ सकती है। दोस्तों आपको नई tata harrier का वीडियो कैसा लगा हमें इस वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ में जितना हो सके आम आदमी तक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम गाड़ी के किसी नए वीडियो के साथ, तब तक दीजिएगा हमें इजाजत, तब तक के लिए safe drive and have a nice day. Thank you friend for watching us.